फॉस्टबाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राय जग है जैना ज्वेलर्स आबुलेन मेरत नजर डालते हैं आज की अब तक की दस बड़ी खबरों पर कोवीट संकर्मन को देखते हुए यूपी की योगी सरकार ने बकर ईद को ध्यान में रखते हुए नई गाइडलाइन जारी करती है इन गाइडलाइन में कई पाबंदिया भी जारी रहेंगी कहा गया है कि इद पाब से जुड़े किसी आईजन में 50 से अधिक लोग एक स्थान पर एक समय में इखटे नहीं हो सकेंगे गोवर्श, उट अथ्वा अन्य परतिबंदित जानवर के कुर्बानी नहीं होगी कुर्बानी का कार्य स्वाजनिक स्थान पर नहीं किया जाएगा इसके लिए चिन्हेत स्थलो निजी परिश्वरों का ही उप्योग हो स्वस्ता का विशेश धियान रखा जाए 21 जोलाई को बकरीत का त्योहार मना जाएगा इदुल अजहा की विशेश नमाज सुभा 6 बजे से 10 बज कर 30 मिन तक अदा करनी की तयारी है मेरट के लिए साडी गेट थाना इलाके में जाकिर कलोनी निवासी तसलीम का 10 वर्षिय बेटा कमेले वाले नाले में आज सुभा गिर गया है उसके तलाश के लिए कूड़े से अटे पड़े नाले को पहले साफ किया जा रहा है करीब 8 घंटे बाद भी बच्चे का कोई सुराग नहीं लग पाया है तलाश जा रही है उत्राखंड में कोविट करफू 27 जोलाई तक बढ़ा दिया गया है इस बीच राज्य में लोगों को इधर से उधर जाने की छूट दे दी गई है प्रदेश में कैबनेट मंत्री और राज्य सरकार के प्रवक्ता सुभोत उन्याल ने कहा कि अब उत्राखंड के अंदर एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए लोगों को कोविट की नेगेटिव आर्टी पीसियार या रेपिट एंडिजन जांच रिपोर्ट की अवशक्ता को समप कर दिया क्या है अब राज्य में दुकाने वे अन्या व्यापारिक प्रतिष्ठान सब्ता में 6 दिन सुभ़े 8 बई से रात 9 बई तक खोल सकेंगे के बीच हो गई है विपक्स ने पेगा संस प्रतामांत्रे नरेन्द मोदी संसत सत्र कि पहले दिन अपने मंत्री परिश्ट के नए सद्यों का परिचय भी संस्यत के दोनों सद्नों में नहीं करवा पाए। अंतत्य है लोकसभा और राजसभा की कारवाई दिन भर के लिए इस्थिगित कर दी गई। दोनों सद्नों की कारवाही अब मंगलवार पुरुहार ग्यारे बजे शुरू होगी कामण यात्रा को लेकर चली आ रही रस्सक्रसी पर आज विराम लग्या یूपिय सरकार ने अपने हल्प नमे में कोड से कहा है कि सबही कामण संग यात्रा अस्त्रकत का निग़न तयार है इसलिए इस साल यात्रा नहीं हो गई इस पर इलाबाद हाई कोट ने इस चेतामनी के साथ मामले को बंद कर दिया है कि अगर यात्रा निकाली गई तो करवाइक की जाएगी। इससे पहले उत्रकंड सरकार और फिर बाद में केंज सरकार ने भी कोविट संकर्मन को देखते हुए कावण यात्रा रद कर दिया थी जबकि योगी आधितनात के सरकार किसी भी तरह यात्रा निकालने के पक्ष में थी। इससे पहले बी आजम खा और उनके बेटे अब्दुल्ला आजम को करोना संकर्मन के चलते 9 माई को में भरती किया गया था। लेकिन आजम खा की तबेट भिगरने पर उन्हें 9 माई को लखनो के मेदानता अस्पिताल लाया गया था। रिपोर्ट नेगिटिव आने पर उन्हें जेल वापस स्थानेंतित कर दिया गया था। अब एक बार फिर से उनके तबेट खराब हो गई। समाजवदी पार्टी के अध्यक्ष अकलेश यादो ने कहा है कि भारत का शाषन सविधान से चलता है लेकिन भाजपाववे संग अपना नया सविधान देश पर थोपना चाहते हैं। अगामी विधान सभजणों में हाथ से सकता फिसलता देख, हतार्षवे निरास, भाजपा और राष्टे संव सेवक संग की एक महा में चित्रकोट, वरंदावन और लखनों में बैठकी हुई है। इन बैठकों का एजंडा शाजिशी रणनीती बनाना है ताकि किसानों और करोडों बेरोजगार की नौजवानों से के गए वादों को किसी तरह बुलाए जा सके और लोगों को बहकाने के लिए नए-ने तरीके ढूड़े जा सके। अक्रेश यादों का कहना है कि भाजपा के पास अपनी उपलब्धी के नाम पर गिनाने के लिए कुछ भी नहीं है। वे मुद्दो से भटकाने में लोगों को लगे हुए है। जोही सब्सक्राइअ चार मंत्री। अश्वनी वैश्रम ने लोगसभा में बैयान में गनत्री है कि फोनटैपिंग से जासूसी के आरोप गलत है। लिग डेटा का जासूसी से कोई लेना देना नहीं है। डेटा से ये साबित नहीं होता है कि ये सर्विलांस हुआ है। फोन टेपिंग को लेकर सरकार का प्रोटोकॉल विहत सक्थ है, लगाय जारे आरो बेबुनियात है। किष्री कानून के विरोध में गाजीपूल बॉर्डर को बैठे किसानों ने संसत भवन के बाहर मार्च का एलान कर दिया है। किसानों ने कहा है कि वे इस दौरान शांती पूर्ण तरीके से परदशन करेंगे। किसानों ने अपनी पूरी तयारी का खाखा दिल्ली पुलिस को सौंप दिया है दिल्ली पुलिस भी लगतार किसानों को समझाने की कोशिश कर रही है लेकिन किसान दिल्ली पुलिस की कोई भी बात माने के लिए तयार नहीं है वहीं विपक्ष भी किसी कानून को लेकर सदन में चर्चा की मांग कर रहा है किसी कानून के विरोध में सेंफ्त किसान मोर्चा के बैनर तले करीब 40 किसानों के दल विरोध बरदर्शन कर रहे हैं हर दल से 5 किसान संसत मार्च ले जाएंगे यानि कुल 200 किसान प्रति दिल संसत मार्च में शामिल होगे इस बुलिटिन में फिलाल इतना ही है कोरोना की रफ्तार अवश्य धी में पड़ी है लेकिन यह अभी खत्म नहीं हुआ है तीसरी लहर को आने से रोकने के लिए हमें अभी से सतरक्ता परतनी होगी सरकारी गाइडलेंड का पालन करें जब तक जरूरी नहीं हो घर से नहीं निकलें घर पर रहें सेफ रहें देखतर यह फर्सबाइट वे नमस्कार